वेलकम तो नियू लेसेन, इस लेसेन में हम बात करेंगे कि आपको क्या strategy अपनानी है अगर आपका एक coaching business है, आप में से बहुत सारे लोग है जिनके you know small size coaching businesses हैं, जैसे कि कोई 11th को coaching देता है, कोई 10th को coaching देता है, कोई English classes की coaching देता है, कोई SSC की coaching देता है इसी type की छोटी-छोटी coachings देते हैं तो ऐसे अगर आपका coaching business है तो उस case में क्या strategy आपको अपनानी है उसे promote करने के लिए with regards to google ads उसकी हम बात करेंगे तो यह हर किसी के लिए applicable होगा not only for 11, 12 कोई भी coaching business हो उसके लिए applicable है इस strategy देखो अगर आपका coaching business है तो number one काम आपको क्या करना है add तो कताई रन नहीं करनी पहली चीज ठीक है सबसे पहली चीज आप क्या करोगे आप create करोगे YouTube videos कम से कम 15 से 20 ठीक है तो suppose करो आपका आप maths की coaching देते हो ठीक है जी आप maths की coaching देते हो तो आप 15 से 20 videos बनाओ जिसमें आप लोगों को maths सिखा रहे हो अच्छी videos राइट 15 से 20 आपको ये videos बनानी है सबसे पहले ये videos बनानी है और अपने channel पे डालना है YouTube channel बनाना है वहाँ पे ये videos डालनी है साथ में एक और काम करना है post या put all these videos on your website आपको website बनानी है जो उसमें आप से आपके बास 20 video है तो आप 20 blog post लिखोगे और उन blog post में क्या करोगे अपने YouTube की video का जो link है वो आप simple embed कर दो ठीक है simple पहला काम क्या किया आप 15 से 20 video बनाई दूसरा videos में बोलोगे क्या तो अगे आप simple maths की coaching दे रहे हो और कुछ नहीं कर रहे है अगर आपका maths का coaching center है तो आप simple maths की coaching दे रहे हो nothing else आपका कोई और SSC का है तो आप SSC की coaching दे रहे हो आप और कुछ की coaching देते हो तो CA के बारे में बता रहे हो CA के सिखा रहे हो CA के subjects पढ़ा रहे हो that's it nothing else दूसरा काम क्या करना है ये सारी videos अपनी website पर डालने है ठीक है तीसरा काम अब आप run करो search ads ठीक है और email automation setup करो email automation setup then Google ads में account बनाओ उसके बाद remarketing tag लगाओ Google analytics account बनाओ और उसका setup करो ठीक है अब अगर आप चाहो तो re-marketing tag Google ads का लगा सकते हो या Google analytics को import कर सकते हो ठीक है जब ये सारा काम कर लोगे email automation setup कर लोगे Google ads account बना लोगे remarketing tag setup कर लोगे Google analytics account बना लोगे और उसको setup कर लोगे अगर आप remarketing tag नहीं लगाना चाहते remarketing tag नहीं लगाना चाहते तो Google analytics को अपने Google ads के अंदर import कर लोगे वो सब मैं पीछे lessons में आपको बता चुका हूँ फिर landing page बनाओगे thank you page बनाओगे और अब अब run करना start करोगे search ads ठीक है search ads से traffic कहा भेजोगे अपने landing page बे अब होगा क्या दो situation होगी कुछ लोग आपका form भरेंगे sign up करेंगे कुछ लोग form नहीं भरेंगे ठीक है दोनों cases में अगर लोग अगला step क्या है अगर लोग form नहीं भर रे तो इनको remarketing करोगे कहां remarketing करोगे अचया remarketing करने से पहले आपको audience बनानी पड़ेगी ये भी आपने सीख है और उसके बाद आप remarketing करोगे तो अब remarketing कहां करोगे तो remarketing करोगे display पे और remarketing करोगे YouTube पे और हमने सीखा था ना Remarketing List in Search Ads RLSA तो आप Remarketing कर सकते हो Search Ads पे ये तीनों जगा आप करोगे Remarketing ठीक है Perfect Landing Page बनाया कुछ लोग Sign Up करेंगे कुछ लोग नहीं करेंगे फिर आप इनकी Audience बनाओगे कि कितने लोगों ने Visit किया कितने लोगों ने Sign Up किया कितने लोगों ने Sign Up नहीं किया और आप इन सब को फिर करोगे Remarketing Remarketing कहां करोगे तो Remarketing करोगे Display पे, YouTube पे और यहाँ ये तो उनके लिए हो गया जिन्होंने Sign Up Form Fill नहीं किया था और Display पे क्या करोगे एक तो करोगे कि Sign Up या अगर कोई Doubts हैं तो आप वहाँ पे अपना Phone Number शेर करोगे कि Call on this Number Similarly आप YouTube पे Content बनाओगे कि भया आप अगर आप से Maths के Genius बनना चाहते हो आप Maths Wizard बनना चाहते हो Maths में चे Marks Score करना चाहते हो तो We are the best Institute हम यहाँ यापे हैं हम इतने बच्चों को Train कर चुके हैं प्लस आप इन्हें क्या करोगे Remarketing ये वाली तो करोगे प्लस इन्हें Remarket करोगे Simple अपना Content जो भी आपने अब तक Content बनाया है Simple ये Content आप इन लोगों को दिखाओगे Just to prove कि भया आप जो कर रहे हो You know You are good वो सारा Content आप इनको Remarketing करोगे तो ये तो उसके लिए हो गया जिसने Sign Up Form Fill नहीं किया अब जहां तक बात होगी उसके लिए जिसने Sign Up Form Fill किया है आना तो उसके लिए भी Display एड चलाओगे Display एड क्या चलाओगे कि हमारा Next Batch कब से स्टार्ट हो रहा है Next Batch स्टार्ट सून ये वाले Banner चलाओगे ठीक है Plus इन्हें आप Remarket करोगे Content यादे आपको मैंने क्या कहा था आप से आप Blog Content बनाओगे और उससे जो भी आप Content बनाओगे उन सब का आप Blog Post बनाओगे 20 Blog Post तो अब Remarket करोगे Simple और Remarket करके कहां भेजोगे इस Content पे भेजोगे जो आपने 20 Blog Post बनाओगे तो Remarket करोगे और इन्हें यहां भेजोगे तो ये तो Simple हो जाएगा Display Add Similarly जो YouTube पे आप क्या करोगे इन्हें Simple Content दिखाओगे Simple Content ठीक है Simple इन्हें Content दिखाओगे और ये आपका Content देखेंगे और ये आपसे पढ़ने आएगे ये Simple Strategy आपको Follow करनी है अपने Coaching Business को Promote करने के लिए किसी भी टाइप का Coaching Business हो ये Same Strategy मैंने Follow की है और इसी Strategy को यूजज करके Almost 80-90 लाग का Revenue हम generate कर चुक है Same Strategy ठीक है तो क्या Step था Number One YouTube Videos बनाओ कम से कम 15-20 ठीक है क्या करोगे Simple इसमें बताओगे लोगों को सिखाओगे कोई Random वीडियो नहीं बनानी कि आप कौन हो क्या करते हो वैसी वीडियो बनानी है कोई फायदा नहीं इनको अच्छा Concrete Content होगे जिससे वो कुछ सीख सके Then आप क्या करोगे इन सारी वीडियो को लेके Blog Post बनाओगे 15-20 Blog Post बनाओगे इनी वीडियो को Blog बनाओगे और उसमें Embed कर दोगे Then तीसरी चीज़ क्या करोगे फिर आपरण करोगे Search Ad Search Ad से क्या करोगे Landing Page में Traffic भेजोगे और Then आप इसका एक Thank You Page बनाओगे अब ये करने से पहले आपको क्या करना है एक आपको Email Automation सेट अप करना पड़ेगा और आपको Google Ads का Account बनाना है आपको Remarketing Tag सेट अप करना है और आपको Google Analytics से अप करनाना है अब कुछ लोग Form भरेंगे कुछ लोग Form नहीं भरेंगे जो लोग Form नहीं भरेंगे अब आप क्या करोगे सबकी Audiences बनाओगे कि Website पे कितने लोग आए कितनोंने Form भरा कितनोंने Form नहीं भरा ठीक है अब जितनोंने Form नहीं भरा उसे remarketing start करोगे आप अब remarketing कहां करोगे तो remarketing करोगे display पे remarketing करोगे YouTube पे और remarketing करोगे search ad पे अब display पे क्या remarketing करोगे sign up करो या कि कोई problem होगी तो call करो आप अपना phone number दे दोगे YouTube पे क्या remarketing करोगे again content दिखाओगे plus इन्हे encourage करोगे sign up करने के लिए कि आपके साथ sign up करें और ये जाने कि कैसे आपका coaching program इनको help कर सकता है प्लस search ads पे remarketing करोगे अगली चीज़ होगी जिसने sign up किया है उसको display ad दिखाओगे next batch यहाँ से start हो रहा है इस दिन start हो रहा है प्लस उन्हें content पे भेजोगे remarket करके कहाँ बेजोगे content पे जो 15-20 blog बनाए थे वहाँ पे बेजोगे similarly YouTube पे क्या remarket करोगे simple अपना content जो भी आपने 15-20 videos अब तक बनाई है वो content आप simple इन लोगों को दिखाओगे प्लस daily नई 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 वीडियोज आप बनाते रहोगे नई वीडियोज बनाना छोड़ना नहीं है initially कमसरम 50-60 videos बना के आपको अपने channel पे डाल देनी है जो कि future में remarketing के लिए आपको काम आएगा ठीक है तो ये simple strategy आपको बनानी है और ये simple काम आपको करना है अपने business के लिए ठीक है अब ये करना कैसे है exactly ये मैं आगे वाले lessons में आपको एक बर दुबारा समझा दूँगा कि ये सब काम exactly होगा कैसे ठीक है जी so make sure कि आप ये video दुबारा देख रहे हो ताकि आप ये strategy समझ जाओ कोई भी business हो हर business के लिए similar strategy हम लगा सकते हैं आने वाले lessons में ये काम मैं आपको already करके दिखा चुका हूँ बट एक बार मैं step by step दुबार आपको ये करके दिखा दूँगा एक से दो lesson लगेंगे और ये सारा clear हो जाएगा उसके बाद हम और businesses की strategy सीखेंगे कि कैसे उन businesses को promote के जा सकते है ठीक है जी, thank you so much for watching this lesson